Hello everyone. Welcome to kitchen tips. दिवाली का सीजन शुरू हो चुका है. इसलिए आज हम लोग दिवाली स्पेशल शक्करपारे बनाने वाले हैं. आज हम लोग मार्केट के जैसे शक्करपारे बनाने वाले हैं. सबसे पहले शक्करपारे बनाने के लिए हम लोगों के ज़रूरत है all-purpose floor जिसे हम लोग मैदा बोलते हैं उसकी हम लोग दो कटोरी मैदा लेंगे मैंने ingredient list description box में share कर दी है उसी के साथ कुछ tips भी मैंने description box में share कर दिये है शक्करपारे क्रिस्पी बनाने के लिए अब हम लोग इसमें डालने वाले है घी दो कटोरी मैदे के लिए मैंने 3 टेबल स्पून घी इसमें डाला है घी डालने के पहले मैंने इसे room temperature पे रखाता डारिक फ्रीज में से निकालके नहीं डाला है आप घी के जगा चाहे तो गरम तेल या फिर बटर भी डाल सकते है उसी के साथ हम लोग इसमें थोड़ा सा baking soda और थोड़ा सा baking powder डाल देते है चलो अब इन सब को हम लोग पहले अच्छे से mix कर लेते है अगर शक्कर पारे में आप लोगों ने measurement के इसाब से घी, oil या फिर बटर नहीं डाला तो चांसे से शक्कर पारे कड़क बन जाएगे या फिर तील में ही घुल जाएगे इसलिए proper measurement से सब कुछ डालना important है उसी के साथ मैंने आधा कटूरी इसमें PC हुई चीनी डाली है चीनी डालने के बात इन सब को अच्छे से mix कर लेते हैं और फिर शक्कर पारे का आटा गोतना शुरू कर देते हैं थोड़ा थोड़ा करके हम लोग पानी डालेंगे और आटा गोत लेते हैं आटा बहुत ज़्यादा सौफ्ट या फिर बहुत ज़्यादा गिला नहीं भीगाना है इसे नॉर्मल रोटी के तरह भीगाना है अगर आटा बहुत ज़्यादा गिला भीगाते हैं तो चांसे से कि शक्कर पारे जो है वो नरम बन जाएगे या फिर आटा बहुत ज़्यादा कड़क गूतते हैं तो चांसे से शक्कर पाड़े दाज से तोटेंगे भी नई इसलिए आटे को हम लोगों ने रोटी की तरह गूता है ना बहुत ज़्यादा सौफ्ट या फिर ना बहुत ज़्यादा सक्त इस तरह आटा भीगाने के बाद हम लोग इसे 20 मिनिट ऐसे ही रहने देते हैं 20 मिनिट के बाद हम लोग इसे एक बार गूत लेते हैं 20 मिनिट के बाद आप आपजर करेंगे कि इसके उपर के जो क्रैक्स है वो आटोमाटिक कम हो चुकी है हम लोग ने थोड़ी क्रैक्स ऐसे ही रहने दी है वो इसलिए भी आती है क्योंकि हम लोग ने इसमें बेकिंग सोडा और बेकिंग पावडर डाला है चलो अब आटे की छोटी से लोई बना लेते हैं और शक्कर पारे के लिए रोटी बेलना शुरू कर देते हैं इसकी रोटी हम लोग थोड़ी से जाड़ी ही बेलेंगे रोटी बेलते वक्त हमें इस चीज़ का ध्यान रखना है कि रोटी को हम लोग एक समान बेलें कईसे बहुत जादा पतली या फिर कही से बहुत जादा मोटी नहीं होनी चाहिए अगर रोटी बेलते वक्त वो चिपक रही है तो आप थोड़ असा सूखा आटा ले सकते है या फिर उसके जगा तेल ले सकते है लेकिन अगर आटा अच्छे से भिगाय रहेगा तो आपको जरूरत नहीं पड़ेगी सूखा आटा या फिर तेल लेने की देखिए रोटी को हम लोगों ने इस तरह बेल लिया है देखिए ये ना बहुत ज़्यादा पतली है या फिर ना बहुत ज़्यादा मोटी चलो अब इसे हम लोग काट लेते हैं आप चाहे चाकू से या फिर पीजा कटर से इसे काट सकते है या फिर शक्करपारे काटने का अलग से स्पून आता है उसे काट सकते है मैं शक्करपारे को स्क्वेर शेप में काट रही हूँ आप चाहे तो इससे काजू कदली की शेफ में काट सकते है लेकिन जैसे कि मैंने बताया हम लोग मार्केट में जैसे मिलते हैं वैसे बना रहे हैं इसलिए मैं इसको square शेफ में काट रही हूँ आप इस शक्करपारे को एरटाइट कंटेरनर में स्टोर करके एक मेने तक रख सकते हैं फ्राइ करने के पहले शक्करपारा देख लीजे मैंने इतना मोटा इसे बेल लिया है और काट लिया है फ्राइ करने के बाद ये और भी जादा फूलेंगे चलो इससे fry करने के लिए सबसे पहले हम लोग कड़ाई में तेल गरम करने के लिए रग देते हैं तेल अच्छे से गरम हुआ है या नहीं वो सबसे पहले हम लोग थोड़ा सा आटा डाल के चेक करेंगे अगर आटा डालते से उपर आ रहा है तो समझ लेज़े कि आयल परफेक्ट है चलो अब इस में हम लोग शक्कर पारे फ्राई कर लेते हैं शक्कर पारे डालते वक्त हम लोगोंने आयल में एक साथ डाल दिये थे लेकिन आईल में डालने के बात आप नोटिस करोगे कि शक्कर पारे किस तरह अलग-अलग हो रहे है और ये किस तरह फूल भी रहे है इसे हम लोग तब तक फ्राइ करेंगे जब तक इनका कलर हलका सा गोल्डन ब्राउ नहीं आ जाता इसे हम लोगोंने मेडियम फ्लेम पे ही फ्राइ किया है आपने नोटिस किया ही होगा कि शक्कर पारे हम लोगोंने जिस साइस के डाले थे उस साइस के डबल हो चुके है ये इफेक्ट है परफेक्ट की डालने का इससे शक्कर पारे कुरकुरे बन जाते है और खसते भी चलो इस शक्करपारे को हम लोग एक प्लेट में निकाल लेते हैं और इसी सेम तरीके से हम लोग बच्चे हुए आटे की रोटी बेल लेते हैं फिर उसे काट लेते हैं और फ्राई कर लेते हैं मैंने शक्कर पारे का आटा गूत ते वक्त उसमें एक चुट की नमक भी डाला था। मैंने डिस्क्रिप्चन बॉक्स में नमक पारे की रेशिपी शेयर की है। सारे शक्कर पारे को हम लोगों ने फ्राई कर लिया है। देखिए ये किसने ज़्यादा डिलीशियस लग रहे है। दिवाली और फेस्टिवल स्पेशल मार्केट जैसे शक्कर पारे खाने के लिए रेडी है। ऐसी रेशिपीज और देखने के लिए चैनल को लाइक शेयर और सबस्क्राइब करना मत भूलिए। और साथ ही में बेल आइकन भी तबा लीजिए ताकि आने वाले हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तैंक यू फर वाचिंग।